नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम Dr Nagender Yadav है। आज मैं आपको तोतों की, पैरेट्स की एक ऐसी वैरायटी के बारे में बताऊंगा जिसकी जो जीभ होती है, जो टंग होती है, काफ़ी स्पेशल होती है और ये जो पैराकीट्स होता है ये शहद खाना प्रेफर करता है। जिन लोगों ने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, प्लीज़ जाकर के सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर आप अपने पेट्स जैसे पक्षी, कबूतर या कछुओं के उपचार की वीडियो दवाई के नाम के साथ यदि आप देखना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में या कमेंट सेक्शन में दिए गए लिंक पर जाकर क्लिक कीजिए और चैनल की मेंबरशिप ज्वाइन कीजिए। आज मैं आपको lorikeets के बारे में बता रहा हूँ। आपने lorikeets देखा होगा, स्मॉल टू मीडियम साइज का जो है पैराकीट्स होता है और इसके कलरफुल, जैसे आप कहते हैं ना रेनबो के कलर्स होते हैं, छः सात कलर होते हैं, इतना अट्रैक्टिव होता है। इसके कलर्स को देख करके आप मंत्रमुग्ध हुए बिना नहीं रह सकते हो। ये जो है जंगल के अंदर आपने अक्सर देखा होगा फूलों के ऊपर, क्योंकि इसकी जीभ्स जो होती है वो एक स्पेशल होती है जो कि फूलों के अंदर जो पोलन ग्रेन्स होते हैं वहाँ से शहद खाने के लिए स्पेशली बनी होती है। इसकी जो जीभ होती है आप अक्सर देखेंगे कि वो ब्रश की तरह होती है और ये जो ब्रश क्या काम करती है, जब ये फूलों के ऊपर जा करके वहाँ से उसके अंदर से जो है शहद को धीरे धीरे खाता है। तो आप ये मान के चले यदि आप lorikeets पाल रहे हैं तो आपको उसकी डाइट में शहद यानी हनी जो है आपको एक मेन हिस्सा बनाना पड़ेगा, तभी आपका जो lorikeets है जो हेल्दी बना रहेगा। अब बात करते हैं lorikeets इसके अलावा खाने में क्या-क्या देते हैं। देखिए lorikeets को जो है फ्रूट्स भी पसंद है, कौन-कौन सा फ्रूट्स पसंद है, lorikeets को खाने में क्या नहीं दे सकते हैं। lorikeets को जो है एप्पल हो गया, पियर हो गया, ग्रेप्स हो गया, वाटरमेलन हो गया, ये सब जो चीज़ें हैं इसको खाने में बहुत ज़्यादा पसंद है। और आपको एक बात पता है कि इनको नहाना भी सबसे ज़्यादा पसंद होता है। मतलब आप जितनी बार दिन में पानी चेंज करेंगे आप अक्सर देखेंगे कि ये नहाना ज़्यादा पसंद करते हैं। आपने अक्सर यूट्यूब पे इनके वीडियोस भी देखे होंगे, इनके नहाने की जो सबसे ज़्यादा वीडियोस है आपको यूट्यूब चैनल पे ही मिलेंगी। यानी पानी से इतना अधिक प्रेम करते हैं, इनको म्यूज़िक भी बहुत ज़्यादा पसंद है, यानी आप इसको सिंगिंग बर्ड्स भी कहते हैं। आप जैसे ही म्यूज़िक बजाएंगे या ऊपर से पानी स्प्रे करना शुरू कर देंगे, आपका lorikeets जो है नाचना शुरू कर देता है। lorikeets को जो है एसिडिक फ्रूट्स नहीं देना चाहिए। एसिडिक फ्रूट मतलब जो खट्टे फ्रूट्स होते हैं वो नहीं देना चाहिए। खट्टे फ्रूट्स देने से क्या है, इनका जो पेट है वो अपसेट्स हो जाता है, क्योंकि जैसे संतरा हो गया या नींबू हो गया, जो सिट्रस फ्रूट्स होते हैं, कोई भी सिट्रस फ्रूट्स देने से क्या होता है कि इनका जो पेट है अपसेट्स हो जाता है। इसलिए कभी भी ये खट्टे या सिट्रस फ्रूट्स इनकी डाइट में नहीं देना चाहिए और इनको जीआई ट्रैक्ट से रिलेटेड काफ़ी समस्याएं हो सकती हैं। बात करते हैं इसके स्वभाव के बारे में। यदि आप इसको पालने के बारे में सोच रहे हैं तो आपको पता होना चाहिए बहुत ही गुस्सैल स्वभाव के होते हैं, यानी ये आपस में तो लड़ते ही हैं जब हीट सीजन आता है अपनी टेरिटरी के लिए, लेकिन यदि आपको नया बर्ड्स अपने फ्लॉक के अंदर नया बर्ड्स लेकर के आते हैं और आप देखेंगे कि उसके साथ आते ही जल्दी से एडजस्ट नहीं करेगा, उसके बाद फाइट या लड़ाई करनी शुरू कर देगा। तो, तो इसका एक नेचर है, आपको उसको समझना चाहिए कि इसके नेचर में ही ये चीज़ है कि जल्दी से नए बर्ड्स को अपने फ्लॉक के अंदर एडजस्ट नहीं करने देता है। खाने में क्या दे इनको, देखिए सबसे ज़्यादा आपको पता है कि इनकी जीभ की रचना इस तरीके से होती है कि शहद को बड़े आसानी से खा लेते हैं और शहद के बिना ये हेल्दी भी नहीं रह सकते, इसलिए इनकी डाइट में हफ्ते में एक बार आप शहद जरूर दें, पॉलन। दूसरा क्या है, आप फ्लावर्स दे सकते हैं, फ्लावर्स ला करके, फ्रेश ला करके आप इनकी डाइट में दीजिए। ये फ्लावर्स में से जो है, जो शहद होता है अपनी जीभ के द्वारा वहाँ से जो उसका हनी जो है निकाल लेते हैं और हेल्दी बने रहते हैं। इनको जो है बेरीज फ्रूट बहुत ज़्यादा पसंद है, इसलिए आप इनके खाने में यदि हो सकता है या आपके यहाँ बेरीज अवेलेबल है तो आप इनको बेरीज दीजिए, वो इसको काफ़ी पसंद करते हैं। इनका जो फूड है और वाटर है दिन में दो तीन बार चेंज करना चाहिए, क्योंकि आपको पता है इनका आप ये कह सकते हो मेटाबॉलिक मेटाबॉलिज्म इतना फास्ट होता है कि ये इनका आप ये देखेंगे अक्सर खाते रहेंगे और वेस्ट मेटल को एक्सक्रीट करते रहेंगे। और अक्सर देखा होगा कि इनके जो बाउल की पोजीशन है पानी की कभी भी इनके परचेज के नीचे ना रखें, क्योंकि आप देखेंगे कि अक्सर ये हर आधे घंटे या 15-20 मिनट में हमेशा वेस्ट मेटल निकालते रहते हैं और आपका बाउल की जो लोकेशन है यदि उसकी परचेज के नीचे तो पानी अक्सर गंदा होता रहेगा। इसलिए दिन के अंदर कोशिश कीजिए परचेज की लोकेशन, वाटर की लोकेशन एक तो डिफरेंट डिफरेंट होनी चाहिए। वैसे भी ये पानी के अंदर क्योंकि नहाते ज़्यादा हैं इसलिए पानी को जल्दी से गंदा भी कर देते हैं, इसलिए दिन में तीन बार चार बार आप इसका पानी हमेशा चेंज कीजिए। और खाने के लिए इनको जितना फ्रूट्स आप एक्सेस में देंगे उतना ही आपका बर्ड्स हेल्दी हो रहेगा और उस एनवायरनमेंट को एंजॉय करेगा। जब भी आप इनके सामने फ्रूट्स रखते हो तो आपको कोशिश करना चाहिए दो तीन घंटे बाद वो जो फ्रूट्स हैं जो उसके सामने से हटा देना चाहिए, क्योंकि पता है दो तीन घंटे से ज़्यादा कोई भी फ्रूट्स आप काट के रखते हो तो उसके विटामिन जो है फिर ख़त्म हो जाते हैं। तो इसलिए तीन घंटे के बाद आप फ्रेश फ्रूट्स को आप हटा दीजिए और नए फ्रूट्स आप इसके सामने आप दे दीजिए। आजकल जो है मार्केट के अंदर lorikeets का डाइट मिक्स अवेलेबल है, तो मार्केट के अंदर इजीली आप ऑनलाइन अमेजन पे देखेंगे इनका फूड्स जो है मार्केट में अवेलेबल है, आप इसको दीजिए। ये जो है उसमें पोलन, शहद वगैरह पहले से मिक्स होता है जो कि उनकी एक डाइट का हिस्सा होता है और इसको काफ़ी पसंद भी करते हैं। lorikeets को क्या नहीं देना चाहिए? देखिए एवोकाडो फ्रूट्स जो होता है ये इनके लिए हार्मफुल होता है, बिल्कुल नहीं देना चाहिए। चॉकलेट और कैफीन ये इनको बिल्कुल नहीं देना चाहिए, इनके लिए पॉइजनस होते हैं। lorikeets की डाइट में जो शहद है वो एक बहुत बड़ा अहम रोल है, इसलिए हफ्ते के अंदर इनको डाइट में एक बार शहद अवश्य देना चाहिए। lorikeet का ड्राई फूड भी जो है मार्केट के अंदर है, आप अब देखेंगे कि अक्सर स्लाइस कॉर्न आते हैं, यानी कॉर्न को स्लाइस फॉर्म में करके रखा होता है, वो पैकेट में मिलता है, वो भी आप अपने lorikeets को दे सकते हैं। वाइट फ्रेश मिलेट भी lorikeet को पसंद है, वो भी आप इसकी डाइट में दे सकते हैं। ग्रे स्ट्राइप सनफ्लावर, सनफ्लावर के आप देखो ग्रे कलर की स्ट्राइप्स होती हैं, वो लॉरीकीट्स को पसंद होता है, वो भी आप इनकी डाइट में एज ए सीड के तौर पर आप इसको दे सकते हैं। lorikeets जो है हमेशा झुंड के अंदर रहना पसंद करती है और अक्सर देखा होगा झुंड के अंदर ये शहद की तलाश में एक जगह से दूसरी जगह घूमती रहती हैं। इनको शहद बहुत ज़्यादा पसंद है, या आप ये कह सकते हो कि इनको ज़िंदा रहने के लिए शहद बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। lorikeets की जो एक हैबिट्स होती है जो इनके दूसरे पैराकीट से डिफरेंट करती है, इनकी जो सोने की हैबिट्स होती है बिल्कुल डिफरेंट होती है। ये हमेशा क्या करते हैं, अक्सर देखा होगा अपने दोनों पैर जो है आसमान की तरफ उल्टा करके बिल्कुल लेट जाते हैं ज़मीन पर, और ये इस तरह का जो बिहेवियर और किसी पैराकीट्स में देखने को नहीं मिलता, आपको अक्सर ये लॉरीकीट्स में ही देखने को मिलेगा। lorikeet जो है एक बहुत ही एक्सीलेंट टॉकेटिव बर्ड्स है बोलने के मामले में, और लेकिन ये जो है शोर बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं। यदि आप इनको कहीं फार्म हाउस वगैरह में पालते हो तो ये वहाँ बहुत ज़्यादा खुले एनवायरनमेंट में काफ़ी अच्छे से एडजस्ट करते हैं। lorikeets को जो है नारियल भी पसंद है, इसलिए आप जो कच्चा नारियल होता है उसको कद्दूकस करके मैश करके अपने लॉरीकीट्स को दीजिए, खाना पसंद करते हैं। lorikeets जो है 12 घंटे जगते हैं, 12 घंटे सोते हैं। यानी इनका रूटीन इस तरीके का होता है कि अक्सर अंधेरा होने के बाद सो जाते हैं, फिर सुबह सूरज निकलने के बाद ही उठते हैं। lorikeet जो है एक ऑमनीवर्स है, मतलब आप ये कह सकते हो कि फ्रूट्स वेजिटेबल्स के अलावा कई बार अक्सर देखा गया है कि ये कीड़े मकोड़े भी खाना पसंद करते हैं। तो आप इसलिए इनकी डाइट में कभी-कभी आप इंसेक्ट्स वगैरह भी प्रोवाइड कर दीजिए, क्योंकि वो भी एक प्रोटीन का सोर्स होते हैं। lorikeets उनको ज़्यादा पसंद करते हैं। lorikeets जो है पैरेट्स की एक वैरायटी है, लेकिन इसको पैरेट्स से हम डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं केवल इसकी टंग की वजह से। इसकी जो टंग की जो संरचना होती है बिल्कुल डिफरेंट होती है, इसलिए lorikeets और पैरेट्स एक ही ग्रुप के अंदर आते हैं, लेकिन टंग की वजह से, स्पेशल होने की वजह से इसका और इसके अट्रैक्टिव कलर्स की वजह से इसको लोग पालना पसंद करते हैं। आज मैंने इस वीडियो के माध्यम से आपको बताया है कि lorikeets पैरेट्स के बारे में जानकारी, खाने में क्या देना चाहिए, क्या नहीं देना चाहिए, क्या इनकी खाने की फेवरेट चीज़ है। उम्मीद करता हूं कि आपको मेरा वीडियो पसंद आया होगा। यदि आपको मेरा वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।